नागालैंड में गवर्नमेंट एम्प्लॉई का नाम कैसे बदलें? क्या आप नागालैंड में रहते हैं और क्या आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं और क्या आप अपना नाम चेंज करना चाहते हैं? अगर हाँ तो सबसे पहले आपको अपना एक गजट बनवाना होगा। गजट एक कानूनी दस्तावेज है। इसको बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा। पहला, एफिडेविट बनवाना। एफिडेविट बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा और उनको नाम बदलने की सारी जानकारी देनी होगी। दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना। समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको अपने राज्य के भाषा के समाचार पत्र और अंग्रेजी दोनों भाषा के समाचार पत्र को सिलेक्ट करना है और उसमें नाम बदलने की सारी जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है। तीसरा, नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवाना। इसको बनवाने के लिए भी आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा। और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो आपको एक डीड एप्लीकेशन बनवाना होगा, जिसके लिए आपको डीड फाइल पर अपने हेड ऑफ द डिपार्टमेंट का सिग्नेचर करवाना होगा। जब आप इन सभी दस्तावेजों को रेडी कर लेंगे, उसके बाद आपको इन्हीं दस्तावेजों को गजट ऑफिस जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अप्लाई कर देना है। फिर 30 से 40 दिनों के अंदर आपका गजट गवर्नमेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा, जहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आपको अपना गजट और जिस भी डॉक्यूमेंट में नाम बदलना है वो डॉक्यूमेंट लेना है और उसी डॉक्यूमेंट की ऑफिस में जाकर नाम चेंज करवा लेना है। अगर आधार कार्ड में नाम चेंज करना है तो पुराना आधार कार्ड साथ में गजट लेना है और आधार कार्ड ऑफिस में जाकर अपना नाम चेंज करवाना लेना है। पासपोर्ट में नाम चेंज करने के लिए अपना पासपोर्ट और गजट लेना है और पासपोर्ट ऑफिस में जाकर अपना नाम चेंज करवा लेना है। ठीक इसी तरह से आप अपने किसी भी दस्तावेज में नाम चेंज कर सकते हैं। अब हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में बताई गई पूरी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन अब भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर कॉल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं।